क्या आपके दात में तकलीफ है? क्या आपके तूर्ष पेस में नमक है? ऐसा कुछ नहीं है. क्या आप गोरकपूर दिन द्याल उपाद्या जिस्वी द्यालएक के स्टूडेंट है? क्या आप B.A.D. के स्टूडेंट है? तो स्वागत है आपका इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आपके बीएट सेकेंड सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट है हाला कि यह उप्शनल सब्जेक्ट है लेकिन इंपोर्टन सब्जेक्ट है ज्यादा तर बच्चे वही चुनाओ करते है उस सब्जेक्ट का नाम है दो उसके बाद वन बाइवन जितने भी आपके सब्जेक्ट में टॉपिक है जितने भी आपके लेसंस है उसको यहाँ पर हम डिसकस करेंगे सिलेबस पर जाने से पहले मैं आपको बता दूँ यह जो पूरी बुक है वह कंपलीट आपके यूनिवर्स्टी के अनुसार ही और नीचे सेवेस्टर सेकेंड पेपर 9 पेपर कोड 109A लिखा हुआ है आपको बता दूँ कि इस पूरे बुक में टोटल 20 चैप्टर हैं कितने चैप्टर हैं 20 चैप्टर हैं और बहुत अच्छे और बहुत ही लेंदी चैप्टर नहीं है तो यानि कि अगर हम हर एक वीड अर्टी नहीं नहीं है लेकिन अगर आप मेहनत करेंगे तो बीस दिन क्या 10 दिन काफिय लेकिन पिस्तार से उपड़ेंगे तो बीस दिन पर quienा सब्स तो चलिए मैं थोड़ा साथ देता हूं मैं थोड़ी महनत करता हूं आप आपने इस तरब से महनत षूदी सब्जेक्स को अच्छे से पढ़ते हैं इस वीडियो में देख लेते हैं कि समावेसी सिक्षा के अमूल तत्व इंक्लूजिव एजूकेशन्स फंडामेंटल सफ इंक्लूजिव एजूकेशन्स के सलेबस क्या है इसमें आपको टॉपिक कौन कौन सा पढ़ना है उमीद करते हैं कि आपने देख लिया होगा कि आपका जो सेकेंड समस्टर है वो सेकेंड समस्टर में ये सारे सब्जेक्स आपको पढ़ने हैं जैसे अगर म सब्जेक्ट को आपके सलेवस में रखते हैं और मैं भी आपसे यही कहूंगा कि बिएर्ट सेकेंड समेस्टर का यह इंपोर्टन सब्जेक्ट फंडामेंटल उफ इंक्लूसिव एजुकीशन में आपका सलेवस क्या है कितने यूटिट है और आपको पढ़ना क्या है दोस्तो तो चलिए सबसे पहले देखते हैं आपका पहला यूटिट इसमें क्या है इसमें आपको पढ़ना क्या है जो तीन सवाल प्रमुक आपसे पुछे जाते हैं तो दोस्तो पहला सवाल तो यही पुछा जाता है कि इसमें कि समावेसे सिख्चा की परिभासा उसका चेत्र उसका उदिस उसका महत उसकी इसस्ताइक क्या है जो तो इसकी तयारी आपको जरूर करनी है मैं जरूर इसका वीडियो बनाऊंगा सेकेंड टॉपिक की एकर हम बात करें तो सेकेंड टॉपिक है आपका इसमें concept of handicap, impaired and disabilities अब यहाँ पे यह जो तीरों concept है यह भी important है handicap, impaired and disabilities इसको यूँ समझें जी विकलांग, अपंग और बाधित ऐसे बच्चों की क्या concept होती है क्या इसके अंदर फर्क होता है यह आपको जानना है growth and development of special education in India and abroad की भारती सिख्चा में या फिर बिडियस की सिख्चा में यह जो special education है उसका growth and development कैसे हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या important factor है यह सारे चीज़े आपको देखनी है concept and significance of early identification की कैसे इसको early identify कर सकते है कैसे इसकी पहचान करनी है यह आपको देखना है और concept, significance of least restrictive environment कैसे restrictive environment इस पर उपर impact करता है क्या इसकी भूमिका होती है यह आपको जानना है concept and significance of education interventions, teaching technique and mainstreaming, concept significance of technique and remedial teaching कहने का मतलब दोस्तों कि आपका मैं संपूर एक unit की आपकी व्याख्या कर देता हूँ कि इस पूरे एक unit में आपको क्या पढ़ना है और आपसे क्या जानना है और सवाल कैसे पुछे जाते है देखिए इस बुक में अगर आप देखेंगे तो पूरा आपका एक unit का आपका पूरा यह इस लेबस है जिसका नगर एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस इक 11 lesson दिए गए इसमें आपको करना किया है तो इसमें आपको जानना है कि समय स Nepड मि उसकी अर्थ, दृधा ऑरडा परिवासाई विशेशताय चाहते है उसका उधियस क्या होती है उसका मिध्य पहचान क्या से करेंगे एक इक आपका सुदम इसक्षा waar उति होता है MAX सिक्षा क्या होती है और special education और special child किसे कहते हैं यह वो सारे topic है और जैसे education and special education क्या होता है use and organization resource room की बात करें और teachers का क्या योगदान होता है तो complete जो आपका पहला unit है दोस्तों वो inclusive education के introductions के बारे में है कि आप inclusive education से क्या समझे हैं कैसे पढ़ाएंगे क्या क्या इसकी साधानिया है क्या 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 इसके उदेश से जिसको हम जरूर देखेंगे एक ही वीडियो में यहां पर देखने की कोसिस करेंगी दूसरा important दोस्तों बहुत ही है दोसरा unit बहुत ज्यादा important है व new education policy जो 1986 उसके बारे में और POA 1992 POA का मतलब दोस्तों जैसे इसको PWD भी कहते है जैसे people with disabilities ठीक है तो इसके बारे में एक act लाया गया उसके बारे में आपको बताना है और RTE 1290 right to education act ठीक है सिख्छा का अधिकार अधिनियम 2009 में जो लाया गया ता इसके बारे में आपको ground देखना है यानि constitutional provision देखना है उसका main यह दोस्तों पहला आपका 1986 की एक अनिपी देखना है दूसरा दोस्तों 1992 1992 की PWD people with disabilities act जो आया था या फिक जिसको POA भी कहते हैं इसके बारे में जानना है और तीसरा दोस्तों आर्टी एक जिसे हम आर्टी एक जिसे हम 2009 कहते हैं सिख् सवाल में समझ जाइए दो सवाल तो आपको जरूर पूछे जाते हैं और इन तीन का तीनों महत्रपूर्ण सवाल आपको देखना है चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों तीसरे यूनिट की तीसरा यूनिट भी बहुत अच्छा है अब तीसरा यूनिट जैसे आपने प्रगार होते हैं जैसे मंदबुत्धी हो गया तो उनके IQ लेवल के अधार पे कितने mentally retarded children होते हैं मासी रूप से अपंग बालक कितने होते हैं उनके बारे में जाणना है Technology of Mental Retardations Characteristics of Educable and Trainable Mentally Retarded Children ऐसे बचों की क्या बिसेश्टा है जो कि Mentally Retarded होने के बाद भी उन्हें पढ़ाया जा सकता है उन्हें सिखाया जा सकता है ठीक है Program of Education Educable Mentally Retarded Children क्या क्या प्रोग्राम होए क्या क्या सिस्टम है जो ऐसे बच्चों को पढ़ा सकते है Program of Education for Trainable Mentally Retarded Children मतलब उन्हें क्या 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 प्रोग्राम है इसके बारे में यह चोड़े-चोड़े टॉपिक है दोस्तों जो की एक-एक लेसन में आपको दिया गया है उस सारी चीज़े बताऊंगा अब जब यहां पर आपने Mentally Retarded Children देख लिया इसलिए Visually Impaired Children को भी देखना है जिसको द्रिष्टी से संबधित असुमिदा होती है इनकी Concept और उनकी Qualification क्या होती है इनकी Characteristic जिसेस्ताय क्या होती है इनका Education Program कैसे होगा और कोई Counselor कैसे इनकी Help कर सकता है Role of Peer Group दोस्तों का जो गुरूप है उसकी क्या भूमी का है Family Community in Education of Special Children है उनके Education में उनके दोस्तों की उनकी Family की और उनकी Community की क्या भूमी का है इसके बारे में आपको पढ़ना है जो लास्ट इनिट से दोस्तों पांचे बार लास्ट बट नॉट दलीस अच्छा पॉइंट है यही मेर पॉइंट है आपको यह सोड़ा भी जानना है पांचवे इनिट में आपको देखना है Concept, Attilogy, Characteristics and Brief Outlines of Education किसका भाई जिवैनियल डेलिकेंट चिल्रेंट, Emotionally Disturbed Children, Gifted चिल्रेंट और Slow Learners, इन सारे वच्चों का जैसे Slow Learner, Gifted चिल्रेंट और Emotionally Disturbed चिल्रेंट और जिवैनियल डेलिकेंट चिल्रेंट, इनका क्या Concept है, इनका क्या अर्थ है, इनकी क्या विसेष्टाएं है, इसके बारे में हमें Brief Outline एक संचिप्त रूप से इनको जानना है, तो यह आपका पांचवा इनिट है, दोस्तों यह जो अभी जो वीडियो है ना, यह किवल आपके सवाल है, इसे विसेष्ट सिक्षा क्या होती है, इसका कारेच्षेत्र क्या होता है, समय विसेष्ट सिक्षा क्या होती है, इसका कारेच्षेत्र क्या होता है, तो एक वीडियो में डेफिनिटल दोस्तों एक वीडियो में आपका पहला लेसन क्या सकता है, ठीक है, ए यह request है कि आप थोड़ा बहुत देखते चलिए क्योंकि exams कब आ जाता है पता भी नहीं चलता है और उस समय नहीं निकाल पा रहे है तो अगर आप समय नहीं नहीं पड़ पा रहे हैं तो आपको लगेगा कि हां हम अपने topic से connected है हमें क्या पढ़ना है हम उससे जुड़े हुए चलिए मेरी कोशिस रहेगी कि मैं डेली कुछ नकुछ आपको inclusive education से सम्मध्ध वीडियो ले क्या हूँ बाकी भी हम अन्य subject से सम्मध्ध वीडियो ले क्या आएंगे पस उसके लिए आपको क्या करना है चैनल से जुड़े रहना है चैनल से बने रहा है रहना है मुझे इतना ही बहुत शुक्रिया देखने के लिए नए चूले है चैनल से सब्सक्राइब करके चुड़ जाएगा पसंद आए यह वीडियो लाइक कर दीजिएगा अपने दोस्तों तक शेयर करिए उनसे भी कहिए ज्वाइन करें इस वीडियो इतना ही दोस्तों इस्ताग्राम क झाल